नमस्कार, आप देख रहे हैं Chaupal Samachar। Chaupal Samachar की हर खबर समाज पर करती है। और आज मैं इस खबर को आपको दिखाने जा रहा हूं। ये भी खबर समाज से जुड़ी है और संबंधित है हमारे देश की महान स्वतंत्रता सेनानी, महान लेखक, साहित्यकार और पत्रकार, जो कि देश में जिन्होंने स्वतंत्रता सेनानी बनकर जिन्होंने योगदान दिया, समाज की बेहतरी के लिए काम किया और जिन्हें कलम का जादूगर कहा जाता है, वो हैं हमारे राम वृक्ष बेनीपुरी जी, जिनकी जयंती है आज। और आज हम लोग मौजूद हैं, आपको दर्शकों को बता दूं, उनके निवास स्थान पर, जो कि मुजफ्फरपुर जिला के औराई प्रखंड क्षेत्र में है और ये है बेनीपुर गांव, जो आज बीच नदी में आ गया है। मैं ये भी बता दूं, और आपने स्मारक स्थल का दर्शन किया है। मैं जरूर कहूँगा सबसे पहले तो इन्हें याद करें हम लोग और ये महसूस करें कि उन्होंने जो किया है, जिस धरती से किया है, जहाँ से उन्होंने शुरुआत की है, वो धरती कितनी धन्य है और किस तरह उन्होंने इस जगह से उठकर और पूरे देश और पूरी दुनिया में अपना योगदान दिया। तो इसको पहले स्मरण करें, याद करें और जिन जिन लोगों के स्मृति में उनकी यादें हैं, उन सभी लोगों अपने अपनी स्मृति को ताज़ा कर लें। आज उनकी जयंती है और हम लोग उसके निवास स्थान पर मौजूद हैं। Chaupal Samachar की पूरी टीम है। साथ ही साथ हम आपको बता दें कि उनके पौत्र हमारे साथ इसे Chaupal Samachar में जुड़ गए हैं। हम लोग चूँकि उसी जगह पर आए, इन्होंने भी अपने अपने पूर्वजों को याद करने का जो जो आज का दिन है उसको यहाँ पर आए हैं और आज हम इनसे बात करते हैं कि इनके मन में कैसी स्मृति उनको लेकर है, वो हम बात करते हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है। जी
ऐसा है ना कि यहाँ पे आके आप देखने के बाद आपको दुख ही हुआ होगा। क्या कि जो इनका स्मारक है, इनका मकान है स्मारक, जिन्होंने उन्होंने लिखा था क्या कि से ये मेरा मकान नहीं है, स्मारक है। तो ये स्मारक की ये स्थिति है, जबकि सरकार के द्वारा जो है ना इसका कोई भी व्यवस्था नहीं हुआ और ना हो रहा है और ना होने का हमको उम्मीद लग रहा है। ये खुद आप नज़र से देख लेंगे तो आ जाएगा। ठीक है।
जी जी चलिए हम लोग देखते हैं। और मनन जी, हम एक बात और आपसे जानना चाहेंगे कि उनकी स्मृति को आप लोग कितना बेहतर याद करते हैं। क्या आपको लगता है ये अभी अभी के युग में जो उन्होंने अपना जो योगदान दिया था, कभी आपसे कोई परिचय लेता होगा, कहता होगा कि आप बेनीपुर जी के पौत्र हैं, कितना बेहतर लगता है, पहले वो बताएं।
इसके बारे में सोच मतलब सोच भी नहीं सकते सकते होइएगा, वो बता रहे हैं।
हम्म,
लगता है क्या कि इसे उनका नाम जो है ना वही एक हम लोग का मतलब स्तंभ हो जाता है, जो बेनीपुरी जी के पोता हैं।
हम्म, हम्म, होता है। चलिए, तो ये जो ये जो इनकी फीलिंग्स है जो मैं आपको कनेक्ट करना चाहता हूँ, तो एक बार जान ले कि हम लोग जो इनको इनको जो आपने देखा है, अब हम इनका निवास स्थान को दिखाते हैं। देखिए, एक पहलू है कि हम लोग जो जिस देश में है, जिस जिस जगह को लेकर हम लोग कहते हैं कि हमारा देश महान है, तो इस जगह को लेकर ये भी मैं बताना चाहता हूँ, महान देश के गर्भ में जो जो मोती है, उस मोती का जो सीप है उसकी दशा क्या है वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये आप देख रहे हैं पूरा विजुअल जिसमें कि आपको दिख रहा है, मैं आपको पूरा दिखा देता हूँ। उनका जो निवास स्थान था, जिसको अभी सरकार ने जो मतलब अपने अंदर में लिया है और उसको जो डेवलप करना था, इसको डेवलप करना था ऐतिहासिक स्थल में, लेकिन वो नहीं हो सका। आप देख सकते हैं कीचड़ से भरा हुआ यह स्थल और मैं कहूँगा हमारे जो सर है वो दिखाएं कि किस तरह से ये स्थिति है और मैं वो हर एंगल आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूं। लेकिन मैं ज़रूर कहूंगा कि यदि आप भी समाज सेवा में रुचि रखते हैं, यदि आप भी कहीं से भी अपने ऐतिहासिक धरोहर को सुरक्षित रखने का प्रयास कर रहे हैं, तो ये भी एक स्थल है जिसे सुरक्षित रखने की ज़रूरत है, जिससे कि हमारे देश, हमारे जो लोग हैं, जो हमारे समाज में आने वाले अब नई पीढ़ी है, वो भी इन चीज़ों को याद कर सके। और मनन जी आप आ जाएं इधर। मनन जी आप, आप देखिए उनके, उनके पौत्र के माध्यम से, और ये, ये आपका क्या परिचय हुआ? देखिए ग्रामीण है, मैं दर्शकों को बताना चाहूँ, इनसे भी बात करते हैं। जी बताइए।
मेरा नाम अजय दुबे हुआ, हम इस पंचायत के वासी हैं, हम जनार के रहने वाले हैं। जी
जी अच्छा, ये जो, ये जो देख रहे हैं यहाँ पर कीचड़ फैला है और इस तरह की उपेक्षा, कब से कैसी स्थिति है और क्या कुछ कहना चाहेंगे इसके बारे में?
ये जो बांध का निर्माण हुआ उसके बाद जो बेनीपुर ग्राम हुआ तो इसकी स्थिति काफ़ी दयनीय हो गई और ये ग्राम जो है काफ़ी प्रशासनिक उपेक्षा का शिकार रहा है। बेनीपुरी जी का आज जन्म दिवस है। हम लोग की बेटी का जो जन्म हुआ उनके स्वर्गवास होने के लगभग पंद्रह सोलह साल बाद हमारी पीढ़ी, हम लोग के पीढ़ी का मतलब जन्म होना शुरू हुआ, तो हम लोग को उनको सा, उनका सानिध्य नहीं मिला है, लेकिन उनकी जो रचनाएं हैं वो रचनाएं हम लोग के लिए प्रकाश पुंज का काम करती है, प्रेरणा स्रोत का काम करती है, हम लोग का मार्ग प्रशस्त करती है। और हम सरकार और प्रशासनिक पदाधिकारी से ये अपील करते हैं, ये निवेदन करते हैं कि ये जो बेनीपुरी जी का स्मारक है, ये जो घर है, इसका जीर्णोद्धार किया जाए और जो प्रशासनिक उपेक्षा है उस उपेक्षा पे न रहते हुए प्रशासन की तरफ से ध्यान दे करके और ये पुल का निर्माण किया जाए ताकि, ताकि आवागमन सुविधाजनक हो सके।
जी तो देखिए ये जो, ये जो बातें इन्होंने कही है, मैं भी वही दोहराना चाहूँगा कि आज जो इनकी स्थिति है, जिस तरह से देख रहे हैं कि ये जो कमरा है जहाँ पर कभी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने भी आए होंगे, मिले होंगे, और उनकी लेखनी जो, जो हम लोगों को मिल रही है वो इसी, इसी कोठरी से हो सकता है कि उन्होंने लिखा होगा। यहाँ पर खिड़की, टूटा हुआ खिड़की, और ये देख सकते हैं कि जो धरोहर है कीचड़ से भरा हुआ, वो इस धरोहर को लेकर कैसे हम लोग इसको बेहतर बनाएं, ये हमारा दायित्व बनता है, हमारे सभी लोगों का दायित्व बनता है कि इसको बेहतर बनाएं। और मैं क्या दिखाऊं, मैं दिखा दिखाकर आपको मैं यही कहना चाहूँगा कि ये जो स्थिति है, इस स्थिति को बेहतर बनाने में हमारा, आपका, सभी का योगदान होगा, तभी जाकर ये बेहतर बनेगा। और ख़ासकर मैं प्रशासनिक अधिकारी, सरकार के सारे नुमाइंदे जो भी हैं, जो कि आज उनके जयंती समारोह पर माल्यार्पण भी करने आए हैं, मैं ज़रूर कहूँगा मैंने भी स्मरण किया है, उन्हें याद किया है और आज ये बड़ी श्रद्धा से लोग माल्यार्पण किए हैं। तो माल्यार्पण करने के साथ साथ इनके जो, जो इनकी रचनाएं हैं, जो उनको हम लोग जो दे, जो महसूस कर रहे हैं, उसके साथ साथ इनकी जो धरोहर है, जो उनका निवास स्थान है विशेषकर, उसे तो बचाने की ज़रूरत है। और जहाँ तक जानकारी मिल रही है कि बहुत सारे कागजी ख्याली पुलाव पक रहे हैं, बहुत सारे कागजी प्रक्रियाएं हुई है, लेकिन वास्तविक स्थिति यही है कि यहाँ पर कुछ भी नहीं हो सका है। आखिरी में फिर से हम जुड़ते हैं। अभी जयंती को लेकर तो सभी लोग आते हैं, आपके यहाँ बड़े बड़े नेता पदाधिकारी भी यहाँ पर आते हैं, क्या लगता है कैसे होगा ये इनका जीर्णोद्धार?
ये सरकार जब तक इस पे ध्यान नहीं देगा तब तक नहीं होगा ना। सिर्फ पेपर में निकाल देने से नहीं होता है ना कि धरोहर है और ये है। इसको अगर धरोहर है तो बचाने की कोशिश करे ना सरकार, वो ही नहीं होता है।
हम्म।
सिर्फ प्रवचन दे देंगे, बोल देंगे होगा ये होगा वो होगा, मगर कागज़ पे सिर्फ या पेपर में निकालने के लिए बहुत लंबा चौड़ा बोल देंगे, मगर है कि कोई चीज़ होता नहीं है।
होता नहीं नहीं। तो यही है।
इसलिए हम हमेशा बोलते हैं कि आप लोग खुद प्रेस वाले से बोलते हैं कि इसको आवाज़ उठाइए, आवाज़ उठाइए, आपके हाथ में कलम है, कलम का ताकत दिखाइए और आवाज़ उठाइए।
हम्म। और कलम के जादूगर को न्याय दिलाना है।
बिल्कुल।
तो आज वही है, न्याय दिलाने की बात हो रही है यहाँ पर। कि बताइए अगर सब कुछ ठीक रहे, जिन्होंने पूरे देश पूरे समाज के लिए अपना जीवन न्यौछावर कर दिया हो, आज उनकी स्थिति ये है कि इनके सर पर ये जो छत है ना, ये भी कब कब टूट जाएगा ये पता नहीं। और इनका जो आ, याद भी नहीं लोग करते हैं, नील गाय आकर यहाँ पर घूमती रहती है, जंगल है, सांप है और आने वाला दुर्गम रास्ता भी मैंने आपको वीडियो में दिखाया है। तो इस तरह की यहाँ पर व्यवस्था बहुत ही निंदनीय है। इसको लेकर मैं ज़रूर कहना चाहूँगा आज जयंती समारोह के इस अवसर पर सभी सरकार के नुमाइंदे, सभी पदाधिकारी, अधिकारी, आप इन्हें बेहतर बनाएं, बेहतर कर दें, इनकी व्यवस्था यहाँ सुधरे और यहाँ पर देश दुनिया से लोग आकर देखें कि कैसे थे हमारे बेनीपुरी, जिन्होंने अपनी कलम से इसी रचना के इसे लोग उन्हें जादूगर कहते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं हूं अभिषेक आनंद, Chaupal Samachar के लिए धन्यवाद।